Hello and welcome to the channel Jai Ho Study. My name is Priyanshu Dubey. हम लोग इंडियन पॉलिटी के अंतर्गत शुरू से देख रहे हैं, तो हम लोग काफ़ी लेक्चर ये परीक्षा क्रांति कार्यक्रम के अंतर्गत हम लोगों ने समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के अंतर्गत इंडियन पॉलिटी के अंतर्गत ये हमारा लेक्चर नंबर फोर है। अभी तक हम लोगों ने प्रियम्बल प्रस्तावना ख़त्म कर दिया है। उसके बाद हम लोगों ने शुरू किया था जहाँ पर हम लोगों ने प्रेसिडेंट को फिनिश कर दिया है और ये प्रेसिडेंट का पार्ट टू मोस्ट प्रोबेबली चल रहा है। तो अगर आपने इससे पहले प्रस्तावना का लेक्चर नहीं देखा वो देख लीजिए। प्रेसिडेंट में कई सारी चीज़ें मैंने बताई हैं, उनको देख लीजिए। मैंने जो गवर्नमेंट का ऑर्गन है लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, इसके बारे में चर्चा की, उनको देख लीजिए। कई सारी चीज़ें बताई हैं कि अपॉइंटमेंट ऑफ फाइनेंस कमीशन कौन करता है, कौन सा आर्टिकल है। जितने आर्टिकल मैं बताता जा रहा हूँ उन्हीं आर्टिकल को आप लिख लें। मुश्किल से पचास साठ आर्टिकल ही आप लिख पाएंगे, उन्हीं में से जनरली आर्टिकल हर बार आते रहते हैं। तो review officer, assistant review officer का ये लेक्चर नंबर फोर है। हम लोग इंडियन पॉलिटी कवर कर रहे हैं। आज हम लोग देखने वाले हैं, हम लोगों ने पिछले लेक्चर में प्रेसिडेंट की पावर के अंतर्गत राष्ट्रपति की लेजिस्लेटिव पावर, राष्ट्रपति की एग्जीक्यूटिव पावर, राष्ट्रपति की जुडिशरी पावर, इन सबको देखा था, जहाँ पर हम लोगों ने वीटो पावर की भी चर्चा की थी राष्ट्रपति की। इसके अलावा मैंने आपको राष्ट्रपति की पार्डनिंग पावर की चर्चा भी की थी। मैंने आपको I love you article, article one four three भी बताया था। मैंने आपको आर्टिकल सेवेंटी टू भी बताया था। मैंने आपको article ding dong ding article एक सौ तेईस भी बताया था। तो अगर आपने ये लेक्चर नहीं सुने हुए हैं तो आप इन लेक्चर को सुन लें कि I love you article क्या है, डिंग डोंग डिंग आर्टिकल क्या है, सेवेंटी टू आर्टिकल क्या है, आर्टिकल टू एट्टी क्या है, आर्टिकल थ्री थर्टी एट क्या है, थ्री थर्टी एट ए क्या है, आर्टिकल मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है मैंने आपको इंटर स्टेट काउंसिल का आर्टिकल ना बताया हो, तो आपका होमवर्क है कि आप घर पे अपनी बुक में या इंटरनेट पे इंटर स्टेट काउंसिल का आर्टिकल जरूर देख लें, अंतर्राज्यीय परिषद का क्या अनुच्छेद है। ठीक है, मैं आपको ऑप्शन दे देता हूं, आप कमेंट करके बता सकते हैं। A option article two sixty three, B option article three sixty three, C option article two sixty four और D option none of the above, इनमें से कोई नहीं। ठीक, तो अंतर्राज्यीय परिषद का अनुच्छेद किस किस अनुच्छेद के अंतर्गत इंटर स्टेट काउंसिल की चर्चा की गई है, जिसका गठन प्रेसिडेंट के द्वारा की जाता है? तो आपको बताना है option A two sixty three, option B three sixty three, option C two sixty four, option D none of the above. तो मैंने आपको ये इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में बताया है। दो मैंने इसका आर्टिकल नहीं आपको बताया होगा, लेकिन आज आप सब सर्च करेंगे तो आपको इसका आर्टिकल याद हो जाएगा, क्योंकि जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कर रहे होंगे तब मैं आपको अंतर्राज्यीय परिषद के बारे में बताऊंगा कि ये जो टेम्प्ररी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये एक टेम्प्ररी करेक्टर की है, ये परमानेंट करेक्टर की कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक संस्था नहीं है, इसके बारे में चर्चा हम तब करेंगे। ठीक, आज हमारा टॉपिक है प्रेसिडेंट की इमरजेंसी पावर, आपातकालीन शक्तियाँ प्रेसिडेंट की कौन सी हैं, इसको हम लोग देखने वाले हैं और ये बहुत ही आसान तरीके में हम लोग देखेंगे। तो पहले तो एक बेसिक आपको देखना है कि ये आपातकाल आखिर संविधान के किस भाग में लिखा हुआ है। तो याद रखिएगा कि ये आपातकाल संविधान के पार्ट 18, 18वें भाग में लिखा हुआ है। और इसको याद करने का तरीका इन जनरल सामान्यतः मैं बताता हूँ कि जो इंजीनियर होते हैं वो अपने नाम के आगे ऐसे लिखते हैं ई आर, है ना, डॉक्टर लिखता है डी आर, है ना, डॉक्टर लिखता है डी आर, जैसे विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है, ठीक, जैसे इंजीनियर लिखता है ई आर, तो याद रखिए ई मतलब इमरजेंसी आपातकाल, आर का मतलब है एटीन। मेरे ख्याल से अगर आप रीजनिंग पढ़ते होंगे तो आपको पता होगा कि अल्फ़ाबेट में आर का मतलब अट्ठारह होता है। तो पार्ट 18 इमरजेंसी की बात करता है। साथ में आपको ये याद रखना है, ये जो इमरजेंसी है ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिया गया, भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है। मैंने आपको पहले ही बताया कि भारत का संविधान जगह जगह से लिया गया है, उनको मॉडिफाइड करके हमारा संविधान, जैसे फॉर एग्जांपल हमने अमेरिका से वो कॉन्सेप्ट उठाया कि संविधान की शुरुआत प्रस्तावना से होगा। फॉर एग्जांपल हमने ऑस्ट्रेलिया से प्रस्तावना की लैंग्वेज को उठाया। फॉर एग्जाम्पल हमने कहीं से directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को उठाया और उनको मॉडिफाइड करके अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा। फॉर एग्जाम्पल हमने फंडामेंटल राइट, अमेरिका का बेसिक राइट था, हमने उनको मौलिक अधिकार के रूप में अपने संविधान में मॉडिफाइड करके जोड़ा। तो ये इमरजेंसी का प्रोविजन हमने प्रावधान कहाँ से उठाया है? ये government of India act, Bharat सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा लिया है। ठीक, कुछ बच्चों के दिमाग में हो सकता है जर्मनी चल रहा हो कि नहीं, हमने जर्मनी से लिया है, ये चर्चा भी यही करेंगे, जर्मनी से कुछ और लिया है, ये हमने इमरजेंसी का प्रोविजन लिया है भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। ठीक, तो दो बेसिक फैक्ट, पहला भाग 18, दूसरा भारत सरकार अधिनियम से इसको हमने लिया इमरजेंसी को। ठीक, अब आपको याद रखना है कि इमरजेंसी वास्तविकता में तीन तरह की इमरजेंसी की हमेशा चर्चा हम लोग कर रहे होते हैं। कौन से तीन तरह की इमरजेंसी है? एक है नेशनल इमरजेंसी, इसको पहले मैं बिगाड़ दूं, ये गायब हो गया है कहीं पर, बस आप लोग इसको, एक है नेशनल इमरजेंसी, कौन कौन सी तीन तरह की इमरजेंसी है? तो एक है नेशनल इमरजेंसी, एक है स्टेट इमरजेंसी और एक है फाइनेंस इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल। ठीक, मुझे एक्चुअली कर्सर नहीं दिखाई दे रहा है, तो अगर मुझे एक मिनट का टाइम देंगे तो मैं कर्सर एक्चुअली ढूँढने में बड़ा समर्थ हो पाऊँगा। हाँ ओके, अब मुझे कर्सर दिखाई दिया, फिर से गायब हो गया कर्सर। इसकी भी अपनी लीला है, कभी भी किसी भी प्रकार से काम करने लगता है। तो कोशिश करते हैं कि एक बार ये कर्सर का इशू सॉल्व नहीं होता है तो मैं वाइट बोर्ड ही ऑन कर लेता हूँ, ज़्यादा अच्छा है, जिसमें मुझे क्या होगा फिर कर्सर दिखाई देता रहेगा, वरना कर्सर नहीं दिखाई देगा तो दिक्कत हो जाती है, लाइन नहीं पता रखती कहाँ जा रही है। चलिए इसमें देखते हैं। देखिए, जैसा कि मैंने आपसे बोला कि इमरजेंसी जब हम पढ़ रहे हैं तो बेसिकली मैंने आपसे बताया कि इमरजेंसी के तीन टाइप हम देख रहे हैं। कौन कौन से इमरजेंसी, आपातकाल क्या है? एक तो है राष्ट्रीय आपातकाल, एक होता है राज्य का आपातकाल और एक होता है वित्तीय आपातकाल। आपको ये याद रखना है कि वास्तविकता में किसी आर्टिकल में राष्ट्रीय आपातकाल की चर्चा की गई है, किसी आर्टिकल में स्टेट इमरजेंसी की चर्चा की गई है और किसी अन्य अनुच्छेद में वित्तीय आपातकाल की चर्चा की गई है। बस यहाँ पर एक बेसिक याद रखना है वो ये कि वास्तविकता में किसी भी अनुच्छेद में स्टेट इमरजेंसी, राज्य के आपातकाल का कोई टर्म नहीं दिया हुआ है। ठीक, तो आप कहेंगे क्या लिखा हुआ है? तो जो लिखा है वो लिखा हुआ है प्रेसिडेंट रूल, जिसे हम लोग कहते हैं राष्ट्रपति शासन। ठीक, इसका मतलब अगर आपसे पूछ ले कि आर्टिकल 356 में क्या लिखा हुआ है तो आप कहेंगे प्रेसिडेंट रूल, राष्ट्रपति शासन की चर्चा की गई है, यह शब्द नहीं लिखा है राज्य का आपातकाल। ठीक, ये बात अलग है कि इस स्टेट इमरजेंसी, राज्य के आपातकाल, मतलब हम जिसे राष्ट्रपति शासन कहते हैं, वह वास्तविकता में राज्य का आपातकाल है। इसे हम लोग कभी-कभी हम लोग इसे संवैधानिक आपातकाल भी कह रहे होते हैं। इसे हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, इसे हम लोग कहते हैं संवैधानिक आपातकाल। आप कहेंगे क्यों कहते हैं, तो अभी थोड़ी देर में आएँगे तो समझेंगे इसको आखिर कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी क्यों कहा जाता है। कौन से आर्टिकल आपको देखना है? एक है आर्टिकल 352, एक है आर्टिकल 356 और एक, एक है आर्टिकल 360। इसका मतलब अगर आप चार चार जोड़ दें, अगर आपने एक बेसिक आर्टिकल याद रख लिया 352, तो उसमें चार जोड़ेंगे तो 356, उसमें चार ऐड करेंगे तो 360। ये आपको तीनों आर्टिकल याद रहने चाहिए। ये है राष्ट्रीय आपातकाल का अनुच्छेद तीन सौ बावन, ये है राजकीय आपातकाल का अनुच्छेद 356 और ये है वित्तीय आपातकाल का अनुच्छेद 360। ठीक, अभी हम लोगों ने अभी तक फेडरल स्ट्रक्चर को कंप्लीट नहीं किया। एक बात और समझनी होगी कि जब जब इमरजेंसी की बात आएगी तब तक मैं कह दूँगा कि वास्तविकता में फेडरल करेक्टर जो सरकार का संघवादी जो चरित्र है वह टूट रहा होता है, क्योंकि फेडरलिज्म संघवाद का मतलब होता है। अगर मैं आपको कहूँ कि भारत एक संघवाद है तो कई जगह पे आपको मिलेगा कि भारत में जो संघवाद है वो वास्तविकता में क्वाशी फेडरलिज्म है, अर्ध संघवाद है, क्वाशी कह देते हैं।
उसको क्वाशी क्यों कहते हैं? क्योंकि वास्तविकता में संघवाद का मतलब होता है सेंटर और स्टेट में पावर का डिवाइडेशन होना, वो भी इस प्रकार से होना कि स्टेट को भी उतनी ही शक्ति है जितनी केंद्र को है, जित राज्य के पास उतनी शक्ति है जितनी केंद्र के पास है। लेकिन हमारा फेडरलिज्म कनाडा के फेडरलिज्म से मेल खाता है, लिया वहीं से गया है, इसलिए हमारे फेडरलिज्म में केंद्र के पास ज्यादा ताकत है बजाय राज्य के। ठीक, इसीलिए हम लोग कहते हैं हम लोग क्वाशी फेडरल हैं, हम अर्ध हैं, हम पूर्ण फेडरलिज्म की बातें नहीं करते, हम प्योर फेडरलिज्म की बात नहीं कर रहे, हम कह रहे हैं हम क्वासी फेडरलिज्म है। एक बात और याद में साथ में याद रखना है कि भारत का संघवाद, अगर मैं फेडरलिज्म की बात करूं तो भारत के संघवाद में क्या आप समझ पाओगे कि हमारा फेडरलिज्म वास्तविकता में बाउंड टुगेदर फेडरलिज्म है। कैसा फेडरलिज्म है? बाउंड टुगेदर, हम लोग बंधे हुए हैं, हम कम टुगेदर की बात नहीं कर रहे हैं। हम ऐसा नहीं कि हम एक साथ खुद से आए, केरल अपने मन से नहीं आया हुआ है, नागालैंड अपने मन से नहीं है। अगर इनको टूटने का मौका दें तो ये बोडोलैंड अलग से बना लेंगे, खालिस्तान अलग से बना लेंगे, केरल में भी कोई ना कोई गुट टूट जाएगा, अलग से बना लेगा अपना राज्य। तो हमारा बाउंड टुगेदर है, हमको एक धागे में बांधा गया है, हम स्वेच्छा से नहीं बंधे, हमको जबरदस्ती बांधा गया। ठीक, तो हमारा फेडरलिज्म बाउंड टुगेदर है, हम कम टुगेदर की बातें नहीं करते। तो जब फेडरल करेक्टर पढ़ेंगे तो समझेंगे कि संघवाद में अभी बेसिक ये समझना कि संघवाद का मतलब होता है डिवीजन ऑफ पावर, शक्ति का डिवीजन करना, विभाजन करना, जिसमें केंद्र के पास जितनी ताकत है उतनी ही राज्य के पास होनी चाहिए। लेकिन जब जब इमरजेंसी की चर्चा कर रहे होते तो मैं ये जब तो हम ये कह रहे होते हैं कि वास्तविकता में जब जब आपातकाल की बात होगी तो केंद्र के पास पावर ज़्यादा होगी। तो इसलिए मैंने कहा कि फेडरल करेक्टर कहीं ना कहीं खो रहा होगा जब इमरजेंसी की बात कर रहे होंगे तब। ठीक, तो मैंने तीन तरह की इमरजेंसी आपको बताई, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य का आपातकाल और वित्तीय आपातकाल, जहां पर मैंने बताया कि नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352 के अंडर आता है, स्टेट इमरजेंसी आर्टिकल 356 के अंडर आता है और फाइनेंस इमरजेंसी आर्टिकल 360 के अंतर्गत आता है, जहां पर हम लोग स्टेट इमरजेंसी को प्रेसिडेंट रूल भी कहते हैं और उसको कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, संवैधानिक आपातकाल भी कहा जाता है। और सिंपल चल रहा होगा अभी तक तो। अब देखते हैं राष्ट्रीय आपातकाल क्या चीज है। देखो राष्ट्रीय आपातकाल क्या है। पहला पॉइंट तो ये कि इसको प्रेसिडेंट के द्वारा प्रोक्लेम किया जाता है, राष्ट्रपति इस राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करेगा। ठीक, राष्ट्रपति कैसे घोषणा करेगा? तो ऐसे थोड़ी ना होगा कि प्रोक्लेम करने के लिए राष्ट्रपति ने बस शुरू कर दिया कि हाँ आज हमारा मन कर रहा है हम राष्ट्रीय आपातकाल लगाएंगे। तो उसके कुछ बेस हैं, तो there are three bases, तीन आधारों पर राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। कौन से तीन आधार हैं? पहला, युद्ध हो चुका हो, युद्ध होने की संभावना हो।
दूसरा, बाहरी संघर्ष एक्सटर्नल एग्रेशन हो चुका हो, होने की संभावना हो। और तीसरा, हम लोग कहते हैं आर्म्ड रिबेलियन, सैनिक विद्रोह हो चुका हो या फिर होने की संभावना हो। इन दशा, इन दशाओं में राष्ट्रपति कैबिनेट की रिकमेंडेशन पर, राष्ट्रपति कैबिनेट की रिकमेंडेशन पर नेशनल इमरजेंसी की घोषणा कर सकता है, जो कि आर्टिकल तीन सौ बावन में दिया हुआ है। सिंपल, ठीक, बेसिक समझ में आया? हाँ, इस बात को याद रखना है कि हाँ, ये जो आर्म्ड रिबेलियन है यह वास्तविकता में एक वर्ड पहले आर्म्ड रिबेलियन नहीं लिखा हुआ था, मूल संविधान में जो लिखा था वो लिखा हुआ था इंटरनल डिस्टर्बेंस, आंतरिक कलह एक आधार राष्ट्रीय आपातकाल के लगाने का था, लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन forty fourth constitutional amendment act 1978 के द्वारा इंटरनल डिस्टर्बेंस के आधार को हटाकर उसकी जगह आर्म्ड रिबेलियन को आधार बना दिया गया। मैं इसलिए स्लो चल रहा हूं ताकि आपको पहली बार में ये सब चीजें क्लियर हो जाएं, दोबारा की तरफ जाना ना पड़े। ठीक, तो बहुत सिंपल सा फंडा एकदम पूरा पूरा बता दिया जो जो सबसे सिंपलेस्ट हो सकता था। इसको डायग्राम ऐसे ही बना लेंगे तो याद हो जाएगा। ठीक है, तो अगर अब आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि इनमें which of the following is not the basis for national emergency, इनमें से कौन राष्ट्रीय आपातकाल के लगाने का आधार नहीं हो सकता, लिख देगा कौन सा आधार नहीं है, लिख देगा ए वॉर, बी बाहरी संघर्ष एक्सटर्नल एग्रेशन, सी लिख देगा आर्म्ड रिबेलियन और डी लिख देगा इंटरनल डिस्टर्बेंस आंतरिक कलह। तो आपको याद रखना है कि आंतरिक कलह वास्तविकता में राष्ट्रीय आपातकाल को लगाने का कोई आधार नहीं बचा, यह आधार पहले था अब नहीं है। तो आपसे बोलेगा बताइए आर्म्ड रिबेलियन सैनिक विद्रोह किस संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया या रिप्लेस कर दिया गया आंतरिक कलह से, तो आप बोलेंगे चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। हाँ, चवालीसवें संविधान संशोधन में एक शब्द और जोड़ा गया, इसी आर्टिकल तीन सौ बावन में जोड़ा गया, जो कि शब्द है कैबिनेट। मंत्री, एक होता है मंत्री परिषद, एक होता है मंत्रिमंडल। तो ये मंत्रिमंडल शब्द चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा कहाँ जोड़ा गया है, आर्टिकल 352 में। और जिसमें क्या लिख दिया गया, लिखा गया कि राष्ट्रपति कैबिनेट की रिटर्न रिकमेंडेशन के बाद ही राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है। इसके तीन आधार हैं, युद्ध, बाहरी संघर्ष या फिर सैनिक विद्रोह। ठीक, सिंपल। चले आगे, तो आगे चलते हैं।
पहला पॉइंट खत्म हुआ। नंबर टू, क्या टाइम पीरियड होगा भैया, क्या अप्रूवल का तरीका, क्या कितने टाइम में अप्रूवल करेगा पार्लियामेंट? तो आपको याद रखना है एक मंथ के अंदर इस रिजोल्यूशन को, ये जो प्रस्ताव, जो ये प्रोक्लेमेशन, प्रोक्लेम करनी है हमको राष्ट्रीय आपातकाल, यह पार्लियामेंट संसद के द्वारा एक माह के अंदर अप्रूव की जाएगी। ठीक, कैसे? स्पेशल मेजोरिटी के साथ। मतलब ये जो प्रोक्लेम कर दिया है राष्ट्रपति ने कि राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा रही है, वह राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा संसद के द्वारा पास की जाएगी कितने महीने में? एक माह के अंदर। ठीक, अगर ऐसा नहीं होगा तो, तो फिर राष्ट्रपति हमारा डिक्टेटर हो जाएगा, जब मन आएगा कैबिनेट के कहने पे लगा देगा कि राष्ट्रीय आपातकाल लगा। ठीक, कितना मैक्सिमम ड्यूरेशन है, कब तक लग सकती है राष्ट्रीय आपातकाल की, राष्ट्रीय आपातकाल कब तक लगा रह सकता है? तो इनफाइनाइट टाइम तक। ठीक, लेकिन हाँ एक शर्त है कि हर छः माह के अंदर, हर सिक्स मंथ के अंदर इसको पार्लियामेंट के द्वारा अप्रूव होना पड़ेगा। ठीक है, हम इसके उस फैक्ट में नहीं जा रहे हैं कि तब क्या होगा जब डिसॉल्व हो जाएगा। ये कई बार क्वेश्चन बहुत जब ऊपर रिव्यू ऑफिसर में यहाँ तक नहीं जाता है, लेकिन हाँ पीसीएस अपर में पूछ लेता है कि बताइए कि आ, मानते हैं कि प्रेसिडेंट ने प्रोक्लेम किया नेशनल इमरजेंसी और एक माह के अंदर अप्रूव होना था पार्लियामेंट से, उसी वक्त पार्लियामेंट डिसॉल्व हो गई तो क्या होगा? तो आपको याद रखना है कि अगर पार्लियामेंट डिसॉल्व हो गई है तो जब भी लोकसभा पहली बार मिलेगी आके, जो नई लोकसभा बनेगी तो उसकी जैसी रीअसेंबली होगी तो उसके मिलने के 30 दिन के अंदर इस प्रस्ताव को संसद से पास होना होगा। उस दौरान जब ये लोकसभा भंग हो गई है उस दौरान यह प्रस्ताव राज्यसभा से पास हो जाना चाहिए। ठीक है, तब तक मीन टाइम में जब तक खाली समय तो राज्यसभा से प्रस्ताव पास होगा, फिर जब लोकसभा आके मिलेगी तो थर्टी डेज के अंदर लोकसभा से भी पास हो जाएगा। ठीक, नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, समझ में आ जाए बहुत अच्छी बात, ठीक, नहीं समझा तो और अच्छी बात, टेंशन नहीं लेनी बस। ठीक है, तो ये मैंने आपको बता दिया, वन मंथ टाइम है, वन मंथ में पार्लियामेंट से अप्रूवल होगा स्पेशल मेजोरिटी के द्वारा। अब ये स्पेशल मेजोरिटी क्या है, एब्सोल्यूट मेजोरिटी क्या है, सिंपल मेजोरिटी क्या है, मुझे नहीं पता, आपको भी नहीं पता, क्योंकि अभी बस शब्द याद रखना है स्पेशल मेजोरिटी जो क्या कहता है, जो कहता है two third member present and voting, two third का प्रेजेंट एंड वोटिंग, दो, दो बट दो तिहाई प्रेजेंट एंड वोटिंग, कितना प्रेजेंट और कितना वोट कर रहा है उसका टू थर्ड, इसे हम लोग कहते हैं विशेष बहुमत। इतना याद करना है, ऐसा कुछ नहीं समझना अभी अभी फिलहाल। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है? अच्छा ठीक है, लगा दी, इनफाइनाइट टाइम तक लग सकती है, हर छः माह में एक अप्रूवल चाहिए होगा पार्लियामेंट का, तब फिर इनफाइनाइट टाइम से लग सकती है। तो पूछा तो ये भी जा सकता है कि हटेगी कैसे, हटेगी कैसे, कैसे इसको रिवोक करोगे, हटना कैसे है? तो देखो कैसे हटेगी, तो उसके दो प्रोसेस हैं। पहला, पहला ये, अगर राष्ट्रीय आपातकाल को हटाना है, अगर एक बटे दस मेंबर लोकसभा के, जो लोकसभा की टोटल स्ट्रेंथ है उसका वन टेंथ मेंबर अगर ऐसा नोटिस कैसा नोटिस कि हम राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी को हटाना चाहते हैं। यह स्पीकर को दे दे, अगर सेशन चल रहा, सत्र संसद का चल रहा है तो। और अगर सत्र नहीं चल रहा है तो राष्ट्रपति को देगा जाके, क्योंकि सत्र तो चल ही नहीं रहा, किसको दे फिर? सत्र नहीं चल रहा तो स्पीकर कहाँ से बैठा होगा? प्रेसिडेंट को दे दे। उन दशाओं में अगर एक बटे दस लोकसभा की टोटल स्ट्रेंथ के एक बटे दस लोगों ने ऐसा प्रस्ताव अगर स्पीकर अथवा प्रेसिडेंट को दे दिया तो 14 डेज़ के अंदर यह लोग एक स्पेशल सिटिंग बुलाएँगे, जहाँ पर इस प्रस्ताव की चर्चा की जाएगी। ठीक? ये इसको मतलब हटाना है राष्ट्रीय आपातकाल को। नंबर टू तरीका क्या है? नंबर टू तरीका, नंबर दूसरा तरीका है कि सिंपल मेजोरिटी के द्वारा, साधारण बहुमत के द्वारा लोकसभा से यह अगर अप्रूवल हो जाता है तो राष्ट्रीय आपातकाल को हटा दिया जाएगा। ठीक? तो इन सब चीज़ों को याद रखेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। एक चीज़ तो मुझे समझ में आ गई कि हाँ जब राष्ट्रीय आपातकाल लगाना था तो ये आपको याद रखना है कि राष्ट्रीय आपातकाल लगाने के लिए जहाँ पार्लियामेंट की संस्तुति चाहिए, पार्लियामेंट का अप्रूवल चाहिए, वहीं राष्ट्रीय आपातकाल को हटाने के लिए लोकसभा अपने आप में काफ़ी है, तब राज्यसभा की ज़रूरत नहीं पड़ती। ठीक है? तो ये मेरे ख्याल से क्लियर हो चुका होगा, क्वेश्चन यहीं से घुमा के पूछता है वो। ठीक? अच्छा, फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकारों पर क्या प्रभाव पड़ेगा अगर राष्ट्रीय आपातकाल लग गया? तो अभी बेसिक समझ लेते हैं थोड़ा सा कि हाँ, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान फंडामेंटल राइट पर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो जनरली दो आर्टिकल हम लोग पढ़ते हैं, आर्टिकल 358 अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन, अनुच्छेद तीन सौ उनसठ। अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन कहता है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 19 जो कि है राइट टू फ्रीडम की बात करता है, स्वतंत्रता आपके एक मौलिक अधिकार है स्वतंत्रता आपका, वो सस्पेंड हो जाएगा ऑटोमेटिकली। और आर्टिकल तीन सौ उनसठ कहता है कि अदर जो आपके मौलिक अधिकार हैं आर्टिकल 19 के अलावा वो सब सस्पेंड हो जाएँगे, लेकिन आर्टिकल 20 और 21 किसी भी दशा में सस्पेंड नहीं होंगे, चाहे नेशनल इमरजेंसी लग जाए चाहे तूफान आ जाए। ठीक, समझ में आ जाए ये बात तो बहुत अच्छी बात, नहीं आए तो परेशान नहीं होना है, क्योंकि जब फंडामेंटल राइट पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊँगा कि इस पर इमरजेंसी आपातकाल का प्रभाव क्या पड़ता है। अभी तो ऐसे मैंने बोला दो आर्टिकल, आर्टिकल 358 जहाँ पर लिखा हुआ है कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 19 स्वतः सस्पेंड हो जाएगा, निलंबित हो जाएगा, जबकि अनुच्छेद तीन सौ उनसठ में अनुच्छेद 19 के इतर और जो आर्टिकल है फंडामेंटल राइट उनके सस्पेंशन की बात की गई है with the approval of president, notification निकालेगा वो। लेकिन हाँ, किसी भी दशा में अनुच्छेद 20 और 21 जो आपके ये फंडामेंटल राइट हैं, आपके मौलिक अधिकार हैं, वो किसी भी दशा में सस्पेंड नहीं हो सकते। तो कई बार क्वेश्चन क्वेश्चन आता है कि बताइए कौन से मौलिक अधिकार किसी भी दशा में सस्पेंड नहीं हो सकते, तो अनुच्छेद 20 और 21।
ठीक, तो मैंने बोला समझ में आ जाए अच्छी बात, नहीं है कोई बात नहीं, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, इसको तो हम करेंगे फंडामेंटल राइट में। ठीक है, अब एक और क्वेश्चन आता है कि बताइए राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी के बाद के दौरान लोकसभा के टेन्योर पे क्या कोई इंपैक्ट पड़ेगा, है ना? तो हाँ पड़ेगा। निम्न सदन का टेन्योर राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी के दौरान एक साल एक्सटेंड किया जा सकता है with any number of time, कितनी बार भी, जितनी जरूरत पड़ती जाएगी तो एक साल बढ़ा दिया, फिर एक साल बढ़ा दिया, फिर एक साल बढ़ा दिया। लेकिन हाँ, अगर राष्ट्रीय आपातकाल को हटा लिया गया है तो छह माह के अंदर इस लोकसभा को डिसॉल्व होना पड़ेगा। ठीक है, ये अगर समझ में आ जाए फिर मैं बोल रहा हूँ तो सही, नहीं है कोई बात नहीं, बिल्कुल टेंशन बिना लिए पढ़ना है, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, क्योंकि जब मैं इसको लोकसभा पढ़ा रहा हूँ, आपको जब मैं पार्लियामेंट पढ़ाऊंगा तो मैं ये बात फिर से बोलूँगा, फिर से बता रहा हूँ कि राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा के कार्यकाल को एक साल बढ़ाया जा सकता है एट अ टाइम, एक बार में। ठीक, अब आते हैं स्टेट इमरजेंसी पे, राज्य के आपातकाल पे। इसे हम लोग कहते हैं प्रेसिडेंट रूल, ये राष्ट्रपति शासन कहलाता है। इसे हम लोग कहते हैं संवैधानिक आपातकाल, इसे हम लोग कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल इमरजेंसी, संवैधानिक आपातकाल। आप कहेंगे क्यों कहते हैं? तो आर्टिकल 356 कहता है, 356 कहता है। वास्तविकता में आर्टिकल 356 और आर्टिकल 365 इन दो जगहों पर राज्य के आपातकाल के लगने के कारण लिखे हुए हैं। जहां पर आर्टिकल 356 कहता है कि if the state will not act in accordance with the guideline of the constitution, अगर राज्य संविधान की गाइडलाइन के अनुसार कार्य नहीं करता है तो राज्यपाल की रिपोर्ट पर अथवा स्वतः राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन की घोषणा कर सकता है। ठीक, आर्टिकल 365 में लिखा हुआ है कि राष्ट्र मतलब केंद्र के द्वारा अगर कोई डायरेक्शन राज्य को दी जाती है, फॉर एग्जाम्पल जो रेल ट्रैक है या जो रेलवे है उसके बारे में अगर केंद्र कोई ऑर्डर देता है राज्य को, अगर राज्य उस उस केंद्र की गाइडलाइन को मानने से इनकार कर देता है तो उन दशाओं में भी कहा जाएगा कि केंद्र कहेगा कि हाँ कानून का यहाँ पर तो कोई बचा ही नहीं है काम, तो इसलिए इस पर राष्ट्रपति शासन प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है। ठीक, तो जनरली आर्टिकल 356 को 365 के साथ रीड किया जा रहा होता है। ठीक है, तो बहुत सिंपल से शब्दों में तो समझ में आ गया होगा। चलिए आगे, चलिए आगे। तो मैंने फिर से बोला कि इसे संवैधानिक आपातकाल क्यों कहते हैं आर्टिकल 356 को, उसका रीजन है क्योंकि लिखा हुआ है आर्टिकल 356 में if the act will not act in accordance with the guideline of the constitution, संविधान के द्वारा लिखे हुए दिशा निर्देशों के अनुसार नहीं चलेगा तो संविधान ही नहीं वहाँ काम कर रहा है। इसका मतलब इसे कहा गया संवैधानिक आपातकाल। ठीक, इसे क्यों कहा गया स्टेट की इमरजेंसी? तो क्योंकि राज्य पे लगा तो राज्य का आपातकाल। इसे क्यों कहा गया प्रेसिडेंट रूल? क्योंकि वास्तविकता में जब राज्य के ऊपर आपातकाल इम्पोज कर दिया जाएगा तो वहाँ पर राज्यपाल प्रेसिडेंट के द्वारा, मतलब पावर कौन दे रहा है इस राज्यपाल को? राष्ट्रपति इसको पावर दे रहा है, तो राष्ट्रपति से पावर लेके बैठा हुआ है और राज्यपाल उस राज्य के चीफ सेक्रेटरी की मदद से या फिर कोई और जिसे वो नॉमिनेट करेगा राष्ट्रपति, चीफ सेक्रेटरी की मदद से जो प्रधान सचिव होगा उस राज्य का, उसकी मदद से, उसकी मदद से उस राज्य का एडमिनिस्ट्रेशन चलाता है। इसलिए इसे कहते हैं राष्ट्रपति शासन। ठीक, फिर वही चर्चा कि बताओ भैया पार्लियामेंट का अप्रूवल टाइम क्या है? तो याद रखिए इसको पार्लियामेंट अप्रूव करती है दो मंथ में, टू मंथ में। मतलब संसद के द्वारा राज्य के आपातकाल की जो राष्ट्रपति घोषणा करता है उसे दो माह के अंदर संसद को अप्रूव करना पड़ेगा। आप कहेंगे ये तो आपने मिनिमम टाइम बता दिया, मैक्सिमम टाइम कब तक राष्ट्रीय राज्य का आपातकाल लगा रह सकता है? तो मैं कहूँगा मैक्सिमम तीन साल तक। आप कहेंगे कोई नई चीज है क्या यहाँ पर बताने लायक? तो मैं कहूँगा हाँ, नई चीज ये है यहाँ पे बताने लायक कि अगर तीन साल से ऊपर उस राष्ट्रपति शासन को आपको राज्य पर लगाना है, इसके लिए आपको संविधान में संशोधन करना पड़ेगा। ठीक, कहेंगे कुछ और बचा? तो मैं कहूँगा हाँ, एक चीज और बची है कि राष्ट्रपति शासन अथवा राज्य के आपातकाल को मैक्सिमम तीन साल तक के लिए इम्पोज किया जा सकता है। बस शर्त ये है कि एक साल, फॉर एग्जाम्पल मैंने उत्तर प्रदेश पर एक राष्ट्रपति शासन लगाया, जैसे ही मैक्सिमम मैं तीन साल तक उस पर राष्ट्रपति शासन लगा सकता हूँ, लेकिन जैसे ही उसका एक साल राष्ट्रपति शासन का कंप्लीट होगा उत्तर प्रदेश के ऊपर, उसके बाद दो शर्तें जोड़ दी जाती हैं। वो ये कि एक साल के ऊपर हर छह माह पर इनमें से कोई एक काम होना चाहिए, तभी राष्ट्रपति शासन को अगले एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। वो क्या है? वो शर्त लिखी हुई है। नंबर वन, या तो इलेक्शन कमीशन ये कह दे कि उस राज्य में विधानसभा चुनाव होने में कठिनाई है, और नंबर टू, या फिर उस राज्य के किसी भाग में या पूरे राष्ट्र में या फिर उस राज्य के राज्य में अगर नेशनल इमरजेंसी लगी हुई है, राष्ट्रीय आपातकाल लगा हुआ है, तो उन दशाओं में भी राज्य के आपातकाल को अगले एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। ठीक, मैक्सिमम तीन साल, लेकिन शर्त साथ में कंडीशन ये लिखा गया है कि एक साल के बाद क्या दो चीजें आपको करनी पड़ेंगी तभी ये अगले एक साल के लिए बढ़ सकता है, वरना बढ़ेगा नहीं। ठीक, और ये हर छह महीने पे अप्रूव करना पड़ेगा।
बड़ा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है ये। तो हो सकता है कुछ लोग कहेंगे सर आपने कहा राष्ट्रीय आपातकाल और अभी आप बोल रहे हो एक स्टेट में, स्टेट के भाग में, पार्ट ऑफ द स्टेट में, ये राष्ट्रीय आपातकाल तो नहीं कहलाता। ध्यान दीजिएगा, राष्ट्रीय आपातकाल का यह बिल्कुल मतलब नहीं है, सिर्फ यह बिल्कुल मतलब नहीं है कि राष्ट्रीय आपातकाल को आप राष्ट्रीय आपातकाल तभी कहेंगे जब वह पूरे राष्ट्र में लगे, ये बिल्कुल मतलब नहीं है इसका। बजाय इसके राष्ट्रीय आपातकाल को आप राष्ट्रीय आपातकाल तब भी कह सकते हैं जब वह न सिर्फ पूरे राष्ट्र में लगे, बल्कि यह हो सकता है कि वह किसी एक राज्य में लग जाए, किन्हीं राज्यों में लग जाए, या किसी एक राज्य के किसी एक भाग में लग जाए, तब भी वो राष्ट्रीय आपातकाल कहलाएगा। ठीक, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि अगर किसी राज्य के किसी एक भाग पर सैनिक विद्रोह के आधार पर आपातकाल लगाया गया है तो वह कैसा आपातकाल होगा, तो आप आंसर ये नहीं देंगे कि वह एक राज्य का आपातकाल होगा, आंसर होगा वह एक नेशनल इमरजेंसी है, क्योंकि आधार क्या है, आर्म्ड रिबेलियन, सैनिक विद्रोह। ठीक, कैसे हटा सकते हैं, तो प्रेसिडेंट हटा देगा, प्रेसिडेंट रिकमेंडेशन रिकमेंड करेगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर। और मैं शुरू से बोल रहा हूँ कि प्रेसिडेंट का अपना कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है, अपना कोई विवेक नहीं है, वह काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के कहने पे काम करता है। ये आपका स्टेट का इमरजेंसी खत्म हो गया। फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या है, वित्तीय आपातकाल आर्टिकल 360 में दिया है। मैक्सिमम पीरियड का पता नहीं कब तक, लेकिन हाँ दो माह के अंदर, विद इन टू मंथ इसको अप्रूव होना पड़ेगा। कहाँ से, सिंपल मेजोरिटी से। कहाँ से अप्रूव होना पड़ेगा, तो ये मैंने आपसे कह दिया कि ये सिंपल मेजोरिटी से अप्रूव होना पड़ेगा पार्लियामेंट से। ठीक, तो बहुत सिंपल सिंपल सा चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी है राष्ट्रीय आपातकाल में, राज्य के आपातकाल में और वित्तीय आपातकाल में। नेशनल इमरजेंसी में सिंपल चीज़ आपको याद रखना है कि पार्लियामेंट में अप्रूवल कितने दिन में चाहिए, वन मंथ में, वन मंथ में, वन मंथ में अप्रूवल चाहिए। ठीक है, ये याद रखिएगा। और इसका मैक्सिमम पीरियड क्या है, इनफाइनाइट, मिनिमम सिक्स मंथ। शुरुआत तो इतना, एक मंथ में अप्रूवल छह माह तक के लिए लग सकती है। स्टेट इमरजेंसी मैंने आपको बताया टू मंथ में अप्रूवल करना पड़ेगा पार्लियामेंट को। मैक्सिमम पीरियड क्या है, तीन साल का मैक्सिमम पीरियड है, तीन साल का मैक्सिमम पीरियड, तीन साल तक की मैक्सिमम पीरियड इसका लग सकता है। और साथ में जब मैंने आपको कंडीशन बताई वो आपको ध्यान में रखी है। ऐसे ही फाइनेंशियल इमरजेंसी मैक्सिमम पीरियड का पता नहीं, लेकिन पार्लियामेंट के द्वारा दो मंथ में इसको अप्रूवल करना पड़ेगा, अप्रूवल देना पड़ेगा संसद को। अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी लग गई है तो संसद के द्वारा अप्रूवल दो माह के अंदर लेना पड़ेगा। ठीक, तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें थी जो मैंने आपको बता दी, ये आपको याद रखना है। अगर ये नहीं याद रहेगा तो दिक्कत हो जाएगी।
इसके साथ पढ़ते रहिए। ये है रिव्यू ऑफिसर का आपका लेक्चर नंबर फोर पार्लियामेंट का, जहाँ पर मैंने आपातकाल की आपकी चर्चा कर दी है। शाह कमीशन के बारे में फिर कभी जब लगेगा कि यहाँ अपर का बैच चल रहा होगा तब मैं शाह कमीशन की बात करूंगा। इसी में फेडरल स्ट्रक्चर की कुछ और बातें तो वहाँ पर भी चर्चा करेंगे। एस आर बोमाई केस आपके में नहीं जनरली चर्चा की जाती है आरओ में, वहाँ पे भी ये भी चर्चा करेंगे कि बोमाई केस क्या था, सेकुलरिज्म का कॉन्सेप्ट, सेकुलरिज्म का कॉन्सेप्ट क्या है, कौन से प्रॉपर वे हैं जिनके द्वारा कहा जाता है कि हाँ ये प्रॉपर तरीका है, इन आधारों पर राज्य में आपातकाल लग सकता है। साथ में ये भी मैं आपको बताऊंगा कि आखिर डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने डेड लेटर क्यों कहा है स्टेट इमरजेंसी को, राजकीय आपातकाल को ऐसा क्यों बोला गया। लेकिन ये सब चर्चा होगी अपर में। आपके पॉइंट ऑफ व्यू से जितना इंपॉर्टेंट फैक्ट था वो मैंने बता दिया, इतना ही आपको याद रखना। तो जय हिंद जय भारत। पढ़ते रहिए, लाइक करिए, इसको सब्सक्राइब करिए चैनल को, शेयर करिए वीडियो को ताकि और लोगों तक पहुंचे और उसका फ़ायदा उठा पाएँ। Thank you so much.